वेलो फ्रेंट्स बी युद्ट्यूब चैनल में आप सबीका स्वागत है फ्रेंट्स आज की स्वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो के अपकमिंग फॉन वीवो वी 17 प्रो के बारे में और इस वीडियो में हम जानेंगे के क्या इस फॉन में आपको इस कि देखने को मि करते हैं और क्या प्राइज रेंज में यह फोन लॉंच होने वाला है और इस फोन में आपको अगर आप केश या फैनेस करवाते हो तो आपको क्या क्या इस फोन पर आपको देखने को मिल जाएगी वह सारी चीजह हम आज की इस वीडियो में जानेंगे और फ्रेंड्स जो मैं टाइम गवाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं फोन की डिजाइन की तो इसमें आपको वर्ल्ड फर्स्ट थर्टी टू मेगा पिक्सल डूल पॉप-प सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको टूइंटी इस्ट रहेगी अनलॉकिंग की 0.37 सेकंड की और डिस्प्ले के उपर जो आपको प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी वह मिलेगी आपको शॉर्ट जन सेशन अपकी जो के एक गोरिला ग्लास के कंपेरिजन का आप ग्लास कह सकते हो अब बात करें इसके बैक पैनल की तो इसमें आप आपको बैक मैं ग्लास बोडि देखने को मिल जाएगी जो के है आपके ग्लाडियन डीजैन के साथ और इस बोडी के वपर आपको जो प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी हों मिलेगी cuisine गोरिल्ई ग delivery ग्लास फिक जेनेरेशन की और इसमें आपको दो न्यावरी готов। देख देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर आपको सुपर नाइट सेल्फी देखने को मिल जाएगा क्यूंकि इसमें दिया हुआ आपके मूनलाइट फ्लैश और जो फंट कैमरा है आपका 32 मेगा पिक्सल उसका अपर्चर है एफ 2.0 का और जो एट मेंगा पिक्सल कैमरा है की गानेटी लिए है कि अगर आप दिन में 25 बार इस कैमरे को यूज करते हो मतलब पॉपप को ओन आफ करते हो तो आठ साल तक इस कैमरे की डूरेबिल्टी रहेगी जो के इसक्रेच रेजटेंट गिलास है और इस कैमरे को पर जो आपको प्रोटक्शन देखने को मिलेगी ग्लास की तो चलिए बात करते हैं आप डाटें आप एक सो बीन टुट प्र और जिसका अपर्चर आपको देखने को मिलेगा f2.2 का और जो 48MP का man camera है उसका अपर्चर देखने को मिलेगा 1.8 का और जो 2MP का camera है वो आपके bokeh effect के लिए use होगा जिसका अपर्चर है f2.4 का और जो चौथा camera है वो दियावा है 2x optical zoom और 10x digital zoom के लिए और जिसका अपर्चर दियावा है f2.5 का तो अब बात करते है configuration की तो इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 675 का AI 2.0 का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा 8GB की RAM plus 128GB की internal storage देखने को मिल जाएगी और इसमें आपको जो RAM की quality देखने को मिलेगी वो LPDDR4X की देखने को मिलेगी और हाफ रेंड्स यह जो 8GB plus 128GB आपको internal storage वाला जो आपको variant दे रहा है वो single variant आएगा जो के जहां तक मुझे पता चला है 99% इसमें आपको dual sim का ही support देखने को म नहीं मिलेगा और इसके साथ साथ आपको Android 9.0 Pi देखने को मिल जाएगा जो कि बेस्ट है फंटाच हो है इस 9.1 पर और इसमें आपको 41 mh की बैटरी देखने को मिल जाएगी और इसके साथ 18W का Type-C का dual engine fast charger देखने को मिल जाएगा और बाकी के features में आपको display पे दिखा देता है उसका unboxing और hands-on review में आपके लिए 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 लिखे आऊँ तो अब बात करें यह क्या price range में launch होने वाला है तो यह launch होने वाला और अगर यह product आप offline या online से purchase करते हो तो कुछ scheme online के लिए है कुछ scheme offline के लिए है जैसे मैं आपको offline में क्या क्या scheme है है वो मैं आपको बता दे अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर देना शेर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर देना फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जय हिंद्वन्दे मात्रम